लोकसभा चुनाव 2024 को लेकर BJP ने अपनी दूसरी लिस्ट जारी कर दी है और पहली लिस्ट के तरह ही इस लिस्ट में भी कई सारे ऐसे फैसले देखने को मिल रहे हैं जिसके जरिए आप ये मान के चल सकते हैं कि BJP ने जो टारगेट रखा है 370 का और एनडीए का 400 प्लस का, उस टारगेट तक पहुंचने के लिए किसी को भी चुनावी मैदान में उतारा जा सकता है, जो जिताऊ कैंडिडेट साबित हो उस पर भरोसा किया जा सकता है। अब एक एक करके मैं बड़ी बातें बताऊंगी कि इन बहत्तर सीटों में, इन बहत्तर उम्मीदवारों में वो कौन कौन से ऐसे चेहरे हैं जिसको लेकर कम से कम आपने तो उम्मीद नहीं की थी कि इन चेहरों को चुनाव लड़वाया जा सकता है। मैं सबसे पहले केंद्रीय मंत्री पीयूष गोयल पे फोकस करती हूं। पीयूष गोयल अभी तक राज्यसभा के जरिए ही सांसद बनते थे, लेकिन ये पहली दफा होगा कि वो लोकसभा का चुनाव लड़ रहे हैं। हालांकि ये प्रयोग पहला नहीं है, इससे पहले रविशंकर प्रसाद को लेकर भी बिहार में इसी तरीके का प्रयोग हुआ था बीते चुनाव में, उन्हें भी पहली दफा यानी राज्यसभा से वो भी सांसद बनते थे, लेकिन उन्हें भी चुनाव लड़वाया गया और क्योंकि जातीय समीकरण के लिहाज से उन्होंने वहां से अच्छी बढ़त के साथ जीत हासिल की। अब मैं आपको दो और महत्वपूर्ण बड़ी बातें बताऊंगी कि वो किस तरीके का प्रयोग है। दरअसल दो सीएम चेहरे जो रहे हैं, जो दो सीएम रहे हैं, एक कर्नाटक के और एक हरियाणा के, उन्हें भी चुनावी मैदान में सांसद के लिए उतार दिया गया है। वो दो चेहरे कौन है? कर्नाटक के बसवराज बोम्मई जो कि पूर्व सीएम है और मनोहर लाल खट्टर जो कि हरियाणा के सीएम है और बीते हफ्ते ही उन्होंने इस्तीफा दिया था और उनके इस्तीफे देने के साथ साथ ही ये बातें निकलकर सामने आ गई थी कि इन्हें संभवतः लोकसभा चुनाव लड़वाया जा सकता था, जिसपे अब मोहर लग चुकी है दूसरी लिस्ट आने के साथ साथ ही। महाराष्ट्र वो प्रदेश है जहां की 48 सीटों को लेकर पेंच तो फंसा हुआ है। BJP अभी भी इस कोशिश में है कि सहयोगी दलों के साथ गठबंधन उस तरीके से हो, लेकिन इस बीच 20 उम्मीदवारों की सूची वहां भी आ चुकी है, यानी BJP वहां भी किसी की शर्त मानने के लिए तैयार नहीं है और यही वजह है कि बहत्तर उम्मीदवारों में बीस चेहरे तो सिर्फ महाराष्ट्र के हैं। मैं उत्तराखंड पे भी जरा फोकस कर लूं, उत्तराखंड में भी अनिल बलूनी है, उनको भी वहां भेजा गया है और सीट पहली बार तो एक चुनाव लड़वाया जा रहा है और उसके अलावा जिस क्षेत्र से वो आते हैं उस क्षेत्र से चुनाव न लड़वाकर दूसरी जगह पे प्रयोग किया गया है। तो ये BJP का जो एजेंडा रहा है और जिस तरीके से BJP स्ट्रैटेजी अपनी रखती है वो कहीं ना कहीं इस दूसरी लिस्ट के जरिए भी आपको देखने को मिल रहा है। दक्षिण भारत हो या फिर हिंदी पट्टी के राज्य, सब जगह इसी तरीके से कोई ना कोई प्रयोग किए गए हैं और ये जितने भी नाम आपको देखने को मिल रहे हैं, ऐसा नहीं कि आनन फानन में तैयारियां हुई है। BJP वो पार्टी है जो सालों साल कहा जाता है कि हमेशा चुनाव के मूड में होती है और एक सीट पर कई लेयर्स के सर्वे किए जाते हैं, जिसमें एक आरएसएस का सर्वे होता है, जिसमें एक स्थानीय लेवल के जो लीडर्स होते हैं उनसे वन टू वन यानी बूथ लेवल के कार्यकर्ता तक से फीडबैक लिया जाता है और तीन से चार नाम की स्क्रूटनी होती है और उसके बाद दिल्ली में कई लेयर्स के मंथन और मंथन के बाद फाइनल किया जाता है कि वो कौन से चेहरा होगा। अब देश की राजधानी दिल्ली पे जरा मैं फोकस कर लूं।
सात सीटें 2014-19 का चुनाव परिणाम आप सभी के सामने, सात की सात सीटें BJP के पास, लेकिन फिर भी चेहरे बदल दिए गए और सिर्फ और सिर्फ मनोज तिवारी ही वो चेहरा है जिनको रिपीट किया गया। इसके अलावा जो छह चेहरे हैं उनको पूरी तरीके से बदल दिया गया है। यानी दिल्ली में भले ही सात सीटें BJP ने हासिल कर लिया हो, लेकिन जो चेहरे थे उनको लेकर कहीं ना कहीं BJP ने यह भांप लिया था एंटी इनकम्बेंसी है या ये चेहरे उस तरीके से काम नहीं कर रहे हैं या सरकार की, केंद्र सरकार की जो योजनाएं हैं वो धरातल पर लेकर नहीं पहुंच रहे और इसकी वजह से बेधड़क उनका टिकट काटा गया। और ऐसा भी अन्य प्रदेशों में भी हमें देखने को मिला है जहां पे कई सांसदों के टिकट काटे गए हैं। और तेलंगाना की इस वक्त मैं बात करूंगी, अभी दो ही दिन पहले कुछ चेहरे जो कि BJP का दामन थामते हैं और उनको भी वहां पे भरोसे में लिया जाता है, उन पर भी भरोसा किया जाता है और उन्हें भी टिकट मिलता है। हालांकि BJP वो अनुशासित पार्टी है कि अगर किसी का टिकट कट जाए तो भी वो उस तरीके से नाराजगी व्यक्त नहीं करता है और जिस पर भरोसा किया जाए, अब जैसे पीयूष गोयल अभी तक चुनाव नहीं लड़े हैं, लेकिन उन पर जब भरोसा किया गया, उन्हें चुनावी मैदान में उतारा गया, तो आप कहीं से भी इस तरीके की खबर नहीं सुन सकते हैं कि पीयूष गोयल इस बात से नाराज हो कि हमें तो चुनाव नहीं लड़ना, हम तो राज्यसभा के जरिए जाना। ये BJP वही पार्टी है जिसमें कहीं भी इस तरीके की कोई बवाल की स्थिति होती नहीं है। हाँ, जो पहली लिस्ट आई थी उसमें दो हमें जरूर फेरबदल देखने को मिले थे और दोनों विवादित चेहरे थे। दरअसल एक बाराबंकी और एक आसनसोल की सीट को लेकर जो पेच फंसा था, दरअसल पवन सिंह को लेकर इतने ट्वीट्स हो गए थे, बात पीएमओ तक पहुंची और वहां से फीडबैक ये मिला कि अगर इतनी महिलाएं उनके खिलाफ में ट्वीट कर रही हैं और वो देश के प्रधानमंत्री से ये मांग कर रही हैं कि इस चेहरे को हटा दीजिए, तो पहली बार अंदर खाने की खबर सामने आई कि पवन सिंह को खुद BJP की तरफ से बोला गया कि आप चुनाव वहां से नहीं लड़ सकते। तो ये BJP की दूसरी लिस्ट के जरिए हम बात कर रहे हैं। अब तीसरी लिस्ट जो आएगी उसमें दो सस्पेंस खत्म होने जा रहा है। वो दो सस्पेंस क्या है? बिहार की सीटें और महाराष्ट्र की बची हुई सीटें। तो आगे भी हम आपको BJP की इस स्ट्रैटेजी से, लोकसभा चुनाव से जुड़ी स्ट्रैटेजी से अवगत कराते रहेंगे।